Subscribe करें हमारे blind tech information YouTube channel को, बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि हर रोज आने वाले हमारे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और हाँ साथियों, यदि आप लोगों को हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियो को लाइक, दोस्तों को शेयर और हमें एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को हमारी वीडियोस कैसी लगी। और हाँ साथियों, मैं आप लोगों को एक बात तो बताना भूल ही गई कि यदि आप लोग टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हर समस्या का समाधान जल्द से जल्द चाहते हैं तो हमारे about सेशन में जाकर हमसे संपर्क कीजिएगा। मेल और फीमेल दोनों के लिए अलग अलग ग्रुप क्रिएट किए गए हैं, आप चाहें तो जुड़ सकते हैं हमारे blind tech information group के साथ। तो दोस्तों, देरी किस बात की, फॉलो कीजिएगा हमारा about सेशन और जुड़ जाइए हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। धन्यवाद।
तो काफ़ी लोगों के सवाल आ रहे थे कि सर कोई ऐसी एप्लीकेशन बताइए जिसमें हम कलर को पहचान सकें और फ़ोटो में क्या हो रहा है वो भी हम जान सकें, है ना। और मतलब ऐसे काफ़ी सारे सवाल आ रहे थे। तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर आ चुके हैं एक ऐसी एप्लीकेशन जिसकी मदद से आप ऑब्जेक्ट, ठीक है, और इमेजेस, अपना खुद का फेस, है ना, और भी कलर्स और भी बहुत सारी चीज़ें आप इस एप्लीकेशन पे देख सकते हो। और आपके हाथ में यदि कोई कार्ड है, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, जो भी है, किसका है, क्या नाम लिखा है उस पर, सब कुछ आप रीड कर सकते हो आज की एप्लीकेशन की मदद से। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। एप्लीकेशन का नाम है be my be my eyes assistant, है ना। लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इसके अलावा आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। तो मेरा नाम है विकास चौधरी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और मैं अपने जीशु स्क्रीन रीडर को ऑन कर देता हूं और फिर ओपन करेंगे we my assistant application को, है ना। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, सारे ही हम ब्लाइंड पर्सन के काम के हैं, सभी अच्छे से वर्क भी करते हैं, है ना। डेफिनेटली अच्छे से वर्क करेंगे ये, क्योंकि मैं इस एप्लीकेशन को खुद यूज़ करके मैंने चेकआउट किया है, तब आप लोगों के लिए वीडियो में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो चलिए ओपन करते हैं एप्लीकेशन को।
Page two of two. G plus my eyes.
My eyes यहाँ पे अनाउंस करता है, ठीक है। पूरा नाम माई आइज़ असिस्टेंट है, ठीक है।
Accept sixty, sixty-five. G my eyes.
Open करेंगे। जब आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो आपका फ़ोन बहुत तेज़ी से वाइब्रेट करेगा, ठीक है। अब Video में आएगा या नहीं आएगा ये तो मैं नहीं बता सकता, बट आपके हाथ में जिस समय फ़ोन होगा और आप इस एप्लीकेशन को खुद अपने फ़ोन में ओपन करोगे तो डेफिनेटली वाइब्रेट होगा, ठीक है।
My eyes.
तो ये एप्लीकेशन अभी ओपन हो रहा है, ठीक है। ओपन हो लेने देते हैं इसको, क्योंकि फर्स्ट टाइम ये मैं भी इसको ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये वाइब्रेशन हो गया। राइट चलते हैं, अब देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है।
Text.
पहला ऑप्शन है टेक्स्ट, दूसरा है डिस्क्रिप्शन, तीसरा है object, Colours, Faces और सेटिंग्स।
Description. Object. Colors. Faces. Settings.
टोटल इसमें एट ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। तो एक एक के बारे में बात करेंगे बारी बारी से, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा टेक्स्ट का, सबसे पहले हम इसी को देख लेते हैं।
Text. My eyes.
इसमें मैंने क्लिक किया, ठीक है। अलाउ करेंगे, जो भी अलाउ परमिशंस मांगे आपको अलाउ कर देनी है।
Allow my eyes to take while using the app button. Permission request. Allow my eyes. Allow button.
Allow किया मैंने और अब कैमरा यहाँ पर ओपन हो गया, ठीक है। फिर वाइब्रेट किया, ठीक है, और कैमरा ओपन हो गया। आ, देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है यहाँ पर।
Camera.
देखो, यदि आप कैमरे पे क्लिक करोगे तो आपका फ़ोटो कैप्चर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा गो टू क्या होता है, गो टू होम स्क्रीन, और एक ऑप्शन आता है choose from choose image from gallery, ठीक है। यदि आपकी गैलरी में कोई इमेज है, ठीक है, तो वहाँ से आप चूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ से आप क्या करना है, इस अपने कैमरे के पीछे आपके हाथ में जो भी कार्ड है, जो भी है, ठीक है, उसको रखना है, ठीक है। उसके बाद जहाँ पे बोलता है ना कैमरा, इस पर आपको सिंपली डबल टैप करना है, ठीक है।
Camera.
ये देखो इसने कैप्चर कर लिया, बट अभी कुछ रिजल्ट हमको नहीं देगा। क्यों? क्योंकि मेरे हाथ में अभी कोई भी टेक्स्ट वगैरह नहीं था, ठीक है। तो यहाँ से बैक करते हैं। आ, देखो यहाँ पे कोई भी रिजल्ट नहीं दिया इसने, है ना।
Space. Text not found. Try again. Space.
Back करते हैं,
Text. Description.
Description इसको देखते हैं, चलते हैं इसमें। इसमें भी सेम ही ऑप्शन है, ठीक है। कैमरा ओपन हो गया यहाँ पर भी, ठीक है। और यहाँ पर भी इमेज हम आ, अपना चूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
Camera.
एक मिनट है, मेरा जीशु असिस्टेंट आ, कुछ सही से वर्क नहीं कर रहा, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। और TalkBack को ऑन करता हूँ, क्योंकि आ, पता नहीं क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है इस एप्लीकेशन में, वर्क नहीं करा या फिर जो भी हो, ठीक है। खैर हमने TalkBack को ऑन कर लिया है अपने, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन है। मैं अभी कोई इमेज चूज़ करता हूँ गैलरी से, ठीक है। खैर मैं अपनी गैलरी में आ गया हूँ। TalkBack अभी तक पता नहीं क्यों नहीं ऑन हुआ, <laughs> हाँ कभी कभी होता है ऐसा भी, है ना।
Talk back on.
On हो गया है। तो अब हम यहाँ से कोई इमेज एक एक चूज़ करते हैं।
Recent. Show roots button. Pixels Alexander. twenty million. Preview the file. Preview the file twenty mil. twenty million two hundred. Preview the file F D F D under.
तो ये मैंने अपना एक फ़ोटो चूज़ किया है, ठीक है।
My eyes.
अब देखते हैं इसके बारे में क्या डिटेल आती है।
Camera.
What we found. A person holding a flower.
पूरी
Also, we found the following objects.
ये देखो पूरा मतलब
Person. Building. Outdoor. Apple. Dessert.
पूरी मतलब हिस्ट्री दे दी है हमको हमारे फ़ोटो में जो जो कुछ था, ठीक है। देखते हैं,
What we found. A person holding a flower.
ये देखो पर्सन होल्डिंग अ फ्लावर, ठीक है, फ्लावर पे थे,
Also, we found the following objects.
ठीक है।
Person.
Person, building, outdoor, apple
Building. Outdoor. Apple. Dessert.
और डिजर्ट, ठीक है। तो इसने पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी जो भी हमारे फ़ोटो में था, ठीक है।
Return to camera screen. Copy. Copy text.
अब बैक करते हैं यहाँ से।
Back.
और यदि आप अपने सामने से कुछ फ़ोटो देखना चाहते हो, ठीक है, कि आपके सामने क्या है, ठीक है, तो वो भी आप यहाँ पर चेक टू आउट कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि मान लो कुछ भी रखा हुआ है, ठीक है, हम उसको सिंपल आ, क्या क्या किस चीज़ का एग्जांपल दूँ, मेरे पास तो यहाँ कुछ रखा भी नहीं है अभी, है ना।
Camera. Window my eyes.
चलो मैं देख लेता हूँ, इधर कुछ हो, होगा तो ये रखा है, इसको देखते हैं। फोटो कैमरा पे मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है, कैप्चर हो जाएगा फ़ोटो हमारा। तो पता नहीं क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है,
Camera.
Capture हो गया है, ठीक है। अब वेट करते हैं, ये खुद ब खुद हमको रिजल्ट देगा, ठीक है। हम थोड़ा सा वेट कर लेंगे, है ना, देखते हैं।
Loading in progress. Please wait.
देखो रिजल्ट दे दिया है, ठीक है, देखते हैं।
What we found. What we found. A person holding a pipe. Also, we found the ground. Outdoor.
Outdoor,
Laying. Lying. Concrete.
ठीक है।
Cement. Old. Stone. Curb. Dirty. Return to camera screen.
तो इसने हमको मतलब पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी, ठीक है। तो इसमें ये कर सकते हैं, बैक करते हैं यहाँ से
Back button.
और बैक करते हैं एक बार। तो इन दो ऑप्शन के बारे में हमने देख लिया।
Description. Objects.
Objects को देखेंगे अब हम, इस पर हमने क्लिक किया, ठीक है। और अब हम चलते हैं थोड़ा सा बाहर की तरफ और देखते हैं आ, किसी चीज़ का कैप्चर करते हैं फ़ोटो को।
Return to home screen. Camera.
कैमरे पे क्लिक करेंगे और ये हमने कैप्चर कर लिया, ठीक है। थोड़ा सा वेट करते हैं क्या रिजल्ट देखने को मिलता है यहाँ पर, हम अभी देखेंगे, क्योंकि पूरी हिस्ट्री दे देता है हमको, ठीक है। और ये एप्लीकेशन टोटली ब्लाइंड के लिए ही बनाई गई है, ठीक है।
We managed to find the following objects. We ma- ground.
Ground, Outdoor, Laying,
Outdoor. Laying. Park. Composite mat- concrete. Composite material.
ठीक है।
Concrete. Shoes. Empty. Trash.
Cement. Crate. Curb. Copy. Copy.
ठीक है। तो ये सब इसलिए दिखा रहा है क्योंकि ये सब सिर्फ मैं अपनी छत का आ, कर रहा हूँ, ठीक है। मेरे पास मतलब कोई सामान ऐसी नहीं है जिसको मैं explain करके दिखा सकूँगा आपको, ठीक है।
Back. Button. Window navigate.
तो ये बात है। और देख लेते हैं अच्छा एक बार, यहाँ पर आ, कुछ है, क्या है, पलंग है।
Camera. Window my eyes.
इसके फ़ोटो को कैप्चर किया हमने अगेन, और देखते हैं क्या रिजल्ट देते हैं ये, है ना। और रिजल्ट एकदम करेक्ट हुआ करता है, ठीक है, कोई डिफरेंस नहीं होता है।
Loading in progress. Please wait.
अब देखो आ गया result,
We managed to we managed to find the following art.
Art, ठीक है, Painting, है ना।
Mosquito net. Painting.
तो सब कुछ इसने एक्सप्लेन करके बता दिया।
Back.
Back करते हैं यहाँ से, नेक्स्ट ऑप्शन को देखेंगे।
Colors. Window my eyes.
अच्छा, आप कलर वाला ऑप्शन है, ठीक है, इस पर क्लिक करते हैं। कलर्स को कैसे एक्सप्लेन करेगा ये हम देखेंगे, ठीक है।
Return to home screen.
हमारे पास एक कपड़ा है, ठीक है, जिसका कि कलर हम देख देखने वाले हैं, ठीक है। कैप्चर करेंगे, कैमरे पे क्लिक करके फ़ोटो ले लेंगे।
Camera.
फ़ोटो ले ली हमने, ठीक है। अभी देखते हैं कलर कैसा बताता है ये, ठीक है। कलर में थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है लाइटिंग की वजह से, है ना, क्योंकि कभी कभी फोकस ज़्यादा तेज़ लगने लगता है।
What we found. Dominant color, brown. As well as red.
ये देखो
What we found. Dominant brown.
Brown है, ठीक है, Red भी है, Blue भी है, Grey भी है, ठीक है,
As well as red. Blue. Gray. Violet. Yellow. Return to camera screen.
ठीक है। तो इतने कलर का ये कपड़ा था जो भी मैंने यहाँ पर दिखाया, ठीक है। ब्लैक से लिखा हुआ था, रेड बना हुआ था, ठीक है, वाइट भी था, और और भी कई कलर थे ना। तो इसने मतलब जितने कलर थे सब इसने एक्सप्लेन करके बता दिए, ठीक है।
Back.
तो सिंपल से इतना ही था। बैक करते हैं यहाँ से भी। इस तरह से आप कलर रीड करवा सकते हो, ठीक है। कलर में थोड़ा सा मिस्टेक्स हो सकती है क्योंकि लाइटिंग का फ़र्क पड़ जाता है।
Faces. Window. Colors. Faces.
अच्छा, अब ये फेसेस है, इसके बारे में मैं क्या बताऊं। इस पर आप क्लिक करोगे, ठीक है, आपका कैमरा ओपन होगा। फिर आपको अपने बैक कैमरे से अपने फेस का फ़ोटो या फिर किसी अदर के फेस का फ़ोटो चेकआउट करना है।
Return to home screen.
तो ये आपको उनके फ़ोटो को देख के आ, उनके चेहरे को देख के एज भी बता देगा कि कितनी एज है, है ना। तो इस चीज़ का मैं यहाँ पे प्रैक्टिकल नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मैं अपने हाथ से बैक कैमरे से फ़ोटो एकदम करेक्ट ले नहीं पाऊँगा। तो हो सकता है कि अस्सी पचासी साल का मुझे <laughs> बता दे, तो ये भी तो हो सकता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे इसका प्रैक्टिकल देने वाला नहीं हूँ, ठीक है।
Camera.
बाकी आप इसको एग्जांपल ले सकते हो। बैक करता हूँ मैं यहाँ से,
Back.
Back किया मैंने। और लास्ट ऑप्शन है सेटिंग का, ठीक है।
Settings. Window my eyes.
सेटिंग्स में भी चल लेते हैं एक बार, चेकआउट करते हैं,
Language. In- Support. Language. English.
ठीक है। लैंग्वेज यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, ठीक है।
Support.
Support, इनकी जो डेवलपर टीम है उनको सपोर्ट कर सकते हो।
Information. About.
और अबाउट देख सकते हो, अबाउट में वर्जन वगैरह वगैरह ये सब होता है।
Settings. Return to home screen. Button.
और रिटर्न टू होम स्क्रीन, अब हम चलते हैं return to home screen.
Text.
TalkBack off.
तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और वीडियो थोड़ा बड़ी ज़रूर हुई है लेकिन यूज़फुल और कमाल की वीडियो थी। चलिए मिलेंगे आपको फिर कभी किसी नेक्स्ट एपिसोड में। जय श्री नारायण।